Sir CA Foundation June 2024 के अटेम्प्ट में बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा है, सिर्फ और सिर्फ 20 दिन का समय बचा है। और ये 20 दिन सोच सोच के ना मेरा दिमाग प्रेशर कुकर की तरह सीटी बजाई जा रही है कि क्या होगा, कैसा लेवल रहेगा पेपर का, क्या मैं अटेंड कर पाऊंगा, कैसा मैं अटेंड करूंगा, मेरे क्या नंबर आएंगे, मैं पास हो पाऊंगा कि नहीं हो पाऊंगा। तो सीए इंटर के एग्जाम्स हो गए थे सर, तो आपने कुछ ना कुछ उसके हिसाब से CA Foundation के बारे में आपने कोई प्रोडक्शन करी होगी, तो कृपा करके हमारे साथ शेयर करिए। तो बेटा बिल्कुल सही कहा हमने, सीए इंटर एग्जाम्स होने के बाद हम CA Foundation को लेकर कुछ एक प्रोडक्शन लेके आए हैं कि Most Expected Paper आपका क्या हो सकता है CA Foundation June 2024 का। ठीक है जी, यहाँ पर हम हर एक पेपर के बारे में बात करेंगे कि क्या प्रोडक्शन है हमारी, क्या लेवल रह सकता है पेपर का, और इसके बाद हम बात करेंगे आपको क्या करना है इस आखिरी टाइम के अंदर, इन 20 दिनों के अंदर, जिस तरीके से आप जून 2024 का ये अटेम्प्ट निकाल पाए। चलो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने पेपर्स की। तो बेटा आपको पता है आपके चार पेपर्स हैं। First paper is accounting, second is law, third is quantitative aptitude and fourth is business economics. अब आपको पता है सीए इंटर का एग्जाम हुआ था। सीए इंटर का एग्जाम फर्स्ट पेपर था अकाउंटिंग का, एडवांस अकाउंटिंग होता है। अब एडवांस अकाउंटिंग का पेपर बहुत ज्यादा लेंदी आ गया था, बच्चों का लगभग सेवेंटी एट्टी मार्क्स का भी पेपर पूरा नहीं हुआ था। बच्चों को एडवांस अकाउंटिंग का डर था क्योंकि वो सब्जेक्ट लेंदी हो गया है, आपका भी अकाउंटिंग लेंदी हो गया है, बट उनको साथ साथ डर था अपने इनकम टैक्स का भी और लॉ का भी। आपको भी पता है कि हर एक सब्जेक्ट का डर ही रहता है जब तक पेपर ना हो जाए। बट एग्जाम जब हुआ तो भाई साहब उनके लिए टैक्स निकालना आसान था, एडवांस अकाउंटिंग का पेपर बहुत ज्यादा लेंदी आ गया। तो कहीं ना कहीं पेपर इंटर की अगर मैं बात करूं तो कोई भी पेपर ऐसा नहीं था कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो गया, बट लेंदी हो गया था। और वो भी कौन सा पेपर आया लेंदी, अकाउंटिंग का। आपको पता है पिछली बार का हमारा CA Foundation का जो अकाउंट्स का एग्जाम था वो भी लेंदी आया था, और पिछले दो तीन अटेम्प्ट से हम देख रहे हैं कि पेपर लेंदी आ रहा है। अब न्यू जो स्कीम है उसके अंदर भी जो अकाउंटिंग का पेपर है ना, आप मान के चल सकते हैं, देखो पेपर मुश्किल तो नहीं बना सकता ICAI, क्योंकि आपको पता है कि यार सारे के सारे क्वेश्चन लगभग बन चुके हैं, क्वेश्चन उन्हीं को घुमा फिरा के एक दो तरीके से पूछ लेगा, तो पेपर डिफिकल्ट बनने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती है। पेपर डिफिकल्ट करने का सिर्फ ICAI के पास एक ही तरीका है कि पेपर को लेंदी कर दिया जाए। और अकाउंटिंग का पेपर हम मान के चल सकते हैं कि यार ये पेपर आपका लेंदी हो सकता है, और हो सकता क्या है, होगा ही। ठीक है जी, मतलब लेंदी होगा, पेपर लेंदी होगा। और पेपर लेंदी होगा अगर, तो उसको डील करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आपकी उस सब्जेक्ट के अंदर कमांड बहुत अच्छी हो, आपने प्रैक्टिस बहुत अच्छे तरीके से करी हो। पेपर वैसे अगर मैं बात करूं कंसेप्चुअली ऐसा कोई नया पॉइंट देखने को नहीं मिल सकता आपका, एक आधा पॉइंट के अलावा। पेपर एवरेज से अबव रहेगा क्योंकि लेंदी होगा। ये ये लेंदी पेपर में होता क्या है कि आपका बारह नंबर का क्वेश्चन है वो आपको आठ नंबर में पूछ लिया, ऐसे ही दस नंबर का क्वेश्चन है पांच नंबर में पूछ लिया, ये होता है आपका पेपर लेंदी होने का मतलब। तो अकाउंटिंग के पेपर के अंदर आपको थोड़ा सा लग सकता है डर क्योंकि वो लेंदी हो सकता है, और लेंदी पेपर को डील करने का सिर्फ यही तरीका है कि आप स्टार्टिंग से स्पीड बना के चलेंगे। खैर उसके बारे में हम पूरी की पूरी आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो लाएंगे कि किस तरीके से आपको पेपर अटेंड करना है अगर पेपर लेंदी आ रहा है तो। तो अकाउंटिंग के पेपर के बारे में हम आपको ये बोल सकते हैं कि यार पेपर लेंदी रहेगा और थोड़ा सा आपको कह सकते हैं अबव एवरेज रहेगा।
ठीक है जी। और ये हम कह रहे हैं अपने CA Foundation के प्रीवियस अटेम्प्ट को देख करके और सीए इंटर के जो अटेम्प्ट हुआ उसके हिसाब से। उसके बाद अगर मैं बात करूं पेपर नंबर टू लॉ की, अब लॉ का आपको याद ही होगा कि जो आपका CA Foundation का लास्ट अटेम्प्ट हुआ था उसके अंदर पेपर का जो लेवल था वो कहीं ना कहीं बाकी सारे के सारे सब्जेक्ट का पेपर आसान था, बट कहीं ना कहीं बच्चों को सबसे ज़्यादा डर रहा किसमें रहा, लॉ के अंदर। और पासिंग के अंदर भी यही देखा गया कि सब सब्जेक्ट में बच्चा पास है, बट लॉ के अंदर कहीं ना कहीं ऊपर नीचे हो गया। वहां पर कुछ नया नहीं करा ICAI ने, out of the box question पूछ लिए, जो क्वेश्चन कभी नहीं पूछे गए वो आपने लास्ट अटेम्प्ट में CA Foundation के अटेम्प्ट में देख लिए कि वो क्वेश्चन हमसे ICAI ने पूछ लिए, ठीक है जी। और पेपर ये नहीं कह सकते कि आपकी मॉड्यूल से नहीं था या परफेक्ट प्रैक्टिस बुक से नहीं था, बस ये कि क्वेश्चन को थोड़ा घुमा दिया गया, जो क्वेश्चन जो आपका जनरली देखने को नहीं मिलता है उस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिल गए और बच्चों को लगा कि यार लॉ का पेपर तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट आ गया। बट अब देखो ICAI का ये रहा है कि अगर एक बार एक पेपर कोई डिफिकल्ट आ जाता है ना तो अगले जो अटेम्प्ट है उसके अंदर क्या होगा कि उस पेपर को छोड़ करके बाकी तीन पेपर में से वो पेपर डिफिकल्ट हो जाएगा। तो लॉ के पेपर को हम यहाँ पर एवरेज बोल सकते हैं, लॉ का पेपर ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं हो सकता है। डिफिकल्ट एवरेज क्यों लिख रहे हो सर, फिर तो आसानी लिख दो। एवरेज बेटा इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर जो नए चैप्टर ऐड ऑन हुए हैं ना, जैसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, ये वाले सारे चैप्टर्स कहीं ना कहीं अभी आपके लिए नए हैं, तो आपको नहीं पता कि क्वेश्चन वहां से कैसा आ जाएगा। नए वाले जो आपके चैप्टर्स ऐड ऑन हुए हैं उनको जरा अच्छे से प्रिपेयर करके जाना, ठीक है जी। चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की बात हो, अगर अकाउंट्स की बात करूं मैं तो वहां पर डिसोल्यूशन है, जैसे कि अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड है, उसको अच्छे से प्रिपेयर करके जाना क्योंकि वहां पर क्वेश्चन पूछने की संभावना ICAI की थोड़ी ज्यादा है। तो लॉ का पेपर हम कह सकते हैं कि एवरेज के आसपास रहेगा, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी लॉ का पेपर जो आया था वो थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स आ गया था, ठीक है जी। और आपको पता है ICAI का हर बार वो एक पेपर को ही डिफिकल्ट नहीं करता, पर ना आप समझ जाएंगे। Paper number third is quantitative aptitude, यानी कि मैथ्स स्टैट्स एलआर, ठीक है जी, मैथ्स स्टैट्स एलआर। अब मैथ्स स्टैट्स एलआर की अगर आप बात करोगे तो भाई इससे ना ज्यादातर बच्चों को डर लगता है, एक फोबिया होता है मैथ्स का, ठीक है जी। और जिनका कहीं ना कहीं इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं था उनको और ज्यादा फोबिया होता है, नॉन कॉमर्स वालों को और ज्यादा फोबिया होता है। तो कहीं ना कहीं मैथ्स स्टैट्स एलआर के पेपर के अंदर ना ICAI ज्यादा छेड़खानी नहीं करता है और इसका पेपर हमेशा हमें एवरेज और ईजी देखने को मिलता है। पिछली बार भी जो पेपर आया, अगर मैं बात करूँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, वो आसान रहा था, तो इस वजह से हम इसे कह रहे हैं एवरेज और आसान रहेगा, ठीक है। आपको इसके अंदर स्टैट्स और एलआर पे थोड़ी सी पकड़ बना लीजिए, ठीक है जी। पिछले कुछ अटेम्प्ट के अंदर आपने देखा कि यहाँ पर थ्योरी पूछी जाने लगी है, तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर आप थ्योरी को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिएगा, क्योंकि बच्चों को जो एक दो अटेम्प्ट पहले क्या हुआ था, पहले थ्योरी नहीं पूछी जाती थी और फिर अचानक से थ्योरी आ गई, ठीक है जी। तो जब थ्योरी आ गई तो अचानक से वाला पेपर टफ हुआ था, या फिर एक बार एलआर को टफ कर दिया गया था, ठीक है जी। बट ज्यादातर मैथ्स और स्टैट्स के अंदर ICAI कुछ ज्यादा टफ नहीं पूछता है, तो थ्योरी को थोड़ा अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, एलआर के थोड़े अच्छे क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना, स्टैट्स के थोड़े अच्छे क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेना। मैथ्स का आपका वही रहेगा। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में डर लग रहा है तो स्टैट्स एलआर को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लो। साठ नंबर का पेपर यहाँ से आता है और अगर पास मार्क्स के लिए चालीस नंबर चाहिए तो आराम से इन दोनों सब्जेक्ट के मिला के आ सकते हैं, और मैथ्स इतना तो पढ़ोगे ही कि पास हो जाओगे, तो कोई टेंशन नहीं है। इसके बाद बात करें अगर बिजनेस इकोनॉमिक्स की, अब बिजनेस इकोनॉमिक्स के अंदर बेटा पांच चैप्टर नए हैं, फाइव न्यू चैप्टर्स हैं और फाइव ओल्ड चैप्टर्स हैं, फाइव ओल्ड चैप्टर्स हैं।
ठीक है जी। अब बेटा जो पांच नए चैप्टर हैं यहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हमें नहीं पता कि वो क्वेश्चन आप एक्चुअल में पहली बार एक तरह से इन पांच नए चैप्टर के आपके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में, तो कहीं ना कहीं इन पांच चैप्टर से जो क्वेश्चन है सब पूछने की संभावना थोड़ी ज्यादा रहेंगी। पांच ओल्ड चैप्टर से तो आपको पता है कि यार किस तरीके के क्वेश्चन पूछता है, बट इन पांच चैप्टर का नहीं पता है, तो इस वाले पेपर को मैं अबव एवरेज की श्रेणी में रख सकता हूँ। ठीक है जी। बाकी वैसे होता आसान है, बट नए चैप्टर की वजह से मैं इसे अबव एवरेज श्रेणी में रख रहा हूँ कि ये आपका कहीं ना कहीं एक सिनेरियो हो सकता है कि यहाँ पर आपको अकाउंट्स का पेपर लेंदी देखने को मिलेगा, लॉ का पेपर नॉर्मली देखने को मिलेगा, ऐसी कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अगर आपने ICAI मॉड्यूल के सारे क्वेश्चंस, आरटीपी, एमटीपी, प्रीवियस सब कुछ कर लिए तो कोई टेंशन नहीं है, परफेक्ट प्रैक्टिस बुक कर लिया तो अब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर क्वांट के अंदर आपको क्या करना है, थ्योरी पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा फोकस करना है, ठीक है जी, एलआर पे थोड़ा सा फोकस करना है, स्टैट्स पे फोकस करना है, मैथ्स के अंदर आपने जितना कर लिया ठीक है, ठीक है जी। बिजनेस इकोनॉमिक्स के अंदर नए वाले चैप्टर से क्वेश्चन पूछने की संभावना थोड़ी ज्यादा है, तो यहाँ पर भी पेपर पेपर जो है वो अबव एवरेज के आसपास रह सकता है। अब बात करें सर टिप्स की, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की हम बात करेंगे किसी दूसरी वीडियो में। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बेटा आपके एग्जाम से पहले हम आपके लिए मैराथन सेशन लेके आ रहे हैं जो ट्वेल्थ ऑफ जून, थर्टीन जून, फोर्टीन जून और फिफ्टीन जून को होने वाली है पेपर से पहले, ताकि आपको पूरी की पूरी रिवीजन हमारी ग्रूमिंग एजुकेशन अकेडमी आपको बहुत अच्छे तरीके से करा पाए। ठीक है जी, तो आप मैराथन सेशन जाके अभी से आप वहां पर रिमाइंडर भी लगा सकते हैं। इसके अलावा मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ अकाउंट्स के लिए ट्रू फॉल्स, क्योंकि आपको पता है आपके पेपर के अंदर बारह नंबर के ट्रू फॉल्स पूछे जाते हैं और हमारा पिछला ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि जब हमने ट्रू फॉल्स का सेशन लिया है तो सारे के सारे ट्रू फॉल्स इसी ट्रू फॉल्स के सेशन में से रहे हैं। तो कमिंग ट्यूसडे को हम यहाँ पर ट्रू फॉल्स का सेशन लेने वाले हैं, उसको जरूर अटेंड करिएगा, वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। उसके बाद थ्योरी भी लाएंगे ताकि आपके वो अकाउंट्स के बीस नंबर कंफर्म हो जाए उस थ्योरी प्लस ट्रू फॉल्स के अंदर। अब बात करें टिप्स टू फॉलो। अब कुछ टिप्स टू फॉलो करनी है, यानी कि सबसे पहला है अप्लाई एट्टी ट्वेंटी प्रिंसिपल। बेटा बहुत बड़ा प्रिंसिपल है अप्लाई एट्टी ट्वेंटी प्रिंसिपल। जो इस प्रिंसिपल को समझने समझ गया ना, उसने बहुत अच्छी अच्छी चीजें कर ली हैं अपनी जिंदगी के अंदर। एट्टी ट्वेंटी प्रिंसिपल का मतलब क्या है, तो कई बार ये देखा गया है कि भाई साहब आपका ना जो एट्टी परसेंट रिजल्ट है वो ट्वेंटी परसेंट मेहनत से आता है। जैसे कि याद करो आपका कोई भी एग्जाम था, उसके पहले के अगर उससे जब एग्जाम है उससे पहले के दस पंद्रह दिन की पढ़ाई और उससे पहले के दो महीने की पहले की पढ़ाई लगभग बराबर होती थी कि आखिरी के पंद्रह दिन और उस पंद्रह दिन से पहले के दो महीने लगभग बराबर होती थी कि आखिरी टाइम में हम कहीं ना कहीं उतनी ज़्यादा अपना एफर्ट्स डालते हैं और उसके हिसाब से वो रिजल्ट होता है, डिसाइड होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ये करना है कि भाई साहब आपको ना अपनी ट्वेंटी परसेंट मेहनत से एट्टी परसेंट फल लाना है। मतलब कि आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स पे फोकस करना है, ठीक है जी। आपको उन चैप्टर्स पे डील नहीं करना है जो आपको नहीं आ रहे हैं, नहीं समझ आ रहे हैं और लीस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पहले आपको बीस परसेंट मेहनत के अंदर अपना एट्टी परसेंट अपना सक्सेस को डिसाइड करना है। जैसे आपको पता है कि मैथ्स स्टैट्स एलआर के अंदर यार अगर मेरे को मैथ्स टफ लगती है तो मैं स्टैट्स एलआर को अच्छे से कर लूंगा, जिसको मेरे को करने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अकाउंट्स के अंदर अगर मैं मॉड्यूल वन कर लूंगा तो मेरे को दिक्कत नहीं आएगी, बहुत आसानी से हो जाएगा।
लॉ के अंदर मेरे को पता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट लंबा है, बट इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को छोड़ के मैं sales of goods act, partnership, LLP, company अगर मैं कर लेता हूँ तो मेरी जिंदगी आसान है, पास होना मेरे लिए आसान रहेगा। तो इस तरीके से आपको कहीं ना कहीं एक एट्टी ट्वेंटी प्रिंसिपल अप्लाई करना होता है। आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस नहीं करना है, आपको एट्टी परसेंट सिलेबस करना है, बट इतनी एफिशिएंसी से करना है कि उस पेपर से जो भी पेपर, उस पेपर से जो भी क्वेश्चन आएगा, उस चैप्टर से जो भी क्वेश्चन आएगा वो आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे, जिसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो पास होने का यही प्रिंसिपल है, अप्लाई एट्टी ट्वेंटी प्रिंसिपल करना है, आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस पे नहीं जाना है अगर आपके पास टाइम कम है तो। अब आपको पता है कि पेपर कहीं ना कहीं हमें अकाउंट्स का लेंथी देखने को मिल रहा है, लॉ का एवरेज देखने को मिलेगा। तो पेपर अगर आप देना चाहते हैं और पास होना चाहते हैं पहले अटेम्प्ट में ही, तो उसके लिए जरूरी है कि आप एमटीपीज दें, फुल कोर्स टेस्ट पेपर दें। अब भाई कभी देखा है आपने विराट कोहली को, सचिन तेंदुलकर साहब को कि वो अपने इंटरनेशनल मैच से पहले प्रैक्टिस मैच ना करें, और आप सोचते हो आप इंटरनेशनल मैच खेलेंगे, जाके ICAI के स्टेडियम में जाएंगे और जाके छक्के चौके मार के आएंगे, तीन सौ प्लस नंबर लेके आएंगे विदाउट डूइंग प्रैक्टिस। तो बेटा ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो जरूरी है कि आप अपने सब्जेक्टिव पेपर यानी कि अकाउंट्स और लॉ के अंदर पांच से छह मिनिमम एमटीपी पेपर से पहले दें, जिसको चेक कराएं एक एक्सपर्ट फैकल्टी से, और उसकी जो भी कमी पेशियां हैं, गलतियां हैं, उनको ठीक करें ताकि पेपर में वो गलतियां ना हो। और जो हमारे ऑब्जेक्टिव पेपर हैं जैसे कि हमारा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इकोनॉमिक्स, उसके अंदर आप दस से बारह एमटीपीज दें पेपर से पहले। ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, ये एमटीपी देना, और हंड्रेड परसेंट सिलेबस नहीं हो रहा है कोई दिक्कत नहीं, जितना हो रहा है उसे अच्छे से करके जाना है। इसके अलावा रिवीजन स्ट्रेटजी, आपको लगता है कि सर बार बार रिवाइज करना एक रिवीजन स्ट्रेटजी है, भाई रिवीजन करने की भी एक स्ट्रेटजी होती है, पता है तुम्हें? ये बात मेरे को समझ आई थी मेरी नाइन्थ क्लास में। भाई एट्थ तक तो सबको पता है कि एक नॉर्मल सिलेबस होता था, नाइन्थ क्लास में अचानक से साइंस की लखबीर सिंह आ जाती थी, है मैथ्स के लिए आर डी शर्मा उठा के दे दी जाती थी और डिफरेंट डिफरेंट दे दी जाती थी कि भाई ये करनी है। फिर यार मेरे को समझ आया नाइन अपनी नाइन्थ क्लास के जब मेरा एग्जाम लिख रहा था, प्री बोर्ड्स जिसे कहते थे उस समय होते थे क्या कि भाई पढ़ तो मैंने सारा रखा है बट आखिरी टाइम पे रिवाइज कौन करेगा। अगर आखिरी टाइम पे मैंने रिवाइज नहीं करा तो मैंने चाहे वो पूरी की पूरी बुक्स लगा रखी है मोटी मोटी, बट उसका कोई फायदा नहीं था। तो रिवीजन स्ट्रेटजी होती क्या है कि जब आप पहली बार क्वेश्चन कर रहे हैं, आप, आप for example perfect practice book के क्वेश्चन कर रहे हैं पहली बार, तो जब आप क्वेश्चन कर रहे हैं आप स्टार मार्क करते हैं कुछ क्वेश्चन जो आपको समझ नहीं आए, यूनिक लगे, डिफिकल्ट थे, रिवीजन के टाइम पे आपको ये जो स्टार मार्क वाले क्वेश्चन है ना, इन्हीं को हाथ से बनाना होता है, बाकी क्वेश्चन को आप रीड कर सकते हैं और ऊपर से गो थ्रू कर सकते हैं। बट जो स्टार मार्क वाले क्वेश्चन है उनको बार बार देखना होता है, उनको दोबारा हाथ से बनाना होता है रिवीजन के टाइम पे। इसके अलावा आपके पास रिवीजन स्ट्रेटजी के लिए आपके जब आपने पहली बार पढ़ा था तो उसके नोट्स बनाए थे, तो वो नोट्स बहुत ज़्यादा काम आएंगे। अगर नहीं है नोट्स तो Perfect Revision बुक का आप नोट्स बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, Perfect Revision बुक में नोट्स भी मिल जाते हैं आपको और मास्टर क्वेश्चन भी मिल जाते हैं। इसके अलावा रिवीजन के अंदर आपने जब टेस्ट दिया था तो एक करेक्शन कॉपी आपको बनाने को कही जाती है, तो करेक्शन कॉपी के अंदर आप सारी की सारी मिस्टेक लिख रहे होते हैं, तो वो सारी की सारी मिस्टेक्स जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रिवीजन के अंदर ये काम आती है। रिवीजन के अंदर हमें इन चीज़ को देखना होता है कि जो चीज़ मेरे को आती है, फॉर एग्जांपल मैथ्स के अंदर मेरे को time value of money chapter आता है, तो ये थोड़ी ना है कि मैं बार बार उसे रिवाइज करता रहूंगा। फॉर एग्जांपल मेरे को रेशियो प्रोपोर्शन डेसिमल लॉगरिथम वाला चैप्टर है, उसमें थोड़ी सी दिक्कत रहती है, तो मैं उसको ज़्यादा फोकस करूंगा रिवीजन के टाइम पे। रिवीजन के टाइम पे ऐसा नहीं होता कि बार बार उठाया एक ही चीज़ को बार बार रिवाइज करे जा रहे हो। रिवीजन का मतलब है कि जो चीज़ मेरी कहीं ना कहीं वीकनेस है, जो बार बार दिक्कत दे रही है, जो मैं भूल रहा हूँ, उसको मेरे को बार बार रिवाइज करना है। इसके अलावा आपको फोकस करना है स्ट्रेंथ पे। अब भाई आपको पता है कि मेरे चार पेपर हैं, ठीक है जी, ज़्यादातर बच्चों के ना चार में से एक पेपर थोड़ा सा कह सकते हैं ऊपर नीचे होता है, या दो पेपर मैक्सिमम कह सकते हैं उनको दिक्कत देते हैं, बट बाकी दो पेपर तो आपको आते हैं अच्छे से।
फॉर एग्जाम्पल के लिए कोई बच्चा है जिसको लॉ के अंदर थोड़ी दिक्कत है और साथ में मैथ्स के अंदर यानी कि क्वांट में दिक्कत है। अब भाई अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स तो आपको आती है अच्छे से, हाँ जी सर आती है, तो अकाउंट्स इकोनॉमिक्स में ट्राई करिए ना क्या कि मोर देन 80 नंबर लाए जाए, 90 नंबर लाए जाए। अगर 80 80 भी आते हैं तो 160 तो ये यही हो जाते हैं। बाकी दो में अगर 50 50 भी आ गए तो 260 का आपका स्कोर बन गया, बताओ जरा, ठीक है जी। तो आपको क्या करना है, आपको स्ट्रेंथ पे फोकस करना है, बट अपनी वीकनेस को नहीं भूलना। फॉर एग्जांपल मेरी लॉ कमजोर है, बट ऐसा नहीं है कि मैं लॉ छोड़ दूंगा, बट लॉ में मैं ट्राई करूंगा कि मिनिमम 50 मार्क्स तो आ ही जाए मेरे, और साथ ही साथ अकाउंट्स मेरा अच्छा है तो मैं ट्राई करूंगा 80 प्लस नंबर लेके आ पाऊँ। तो ये जरूरी है आपके लिए। इसके बाद आपको आखिरी टाइम में बेटा 20 दिन है, तो इसके अंदर ना बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप होगा, ठीक है। आप डिफरेंट वीडियोस देखेंगे, पेपर ये पेपर वो, तो आपको इस समय काम रहना है, जो आप पढ़ रहे हो उसे अच्छा, उसे अच्छे तरीके से पढ़ना है, हेल्दी डाइट लेनी है। इस समय ना देखो गर्मी बहुत है, गर्मी बहुत है, ठीक है ना, बार बार बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, हेल्दी डाइट लेनी है, हल्का खाना खाना है, रॉ फ्रूट्स रॉ वेजिटेबल्स लेनी है। इसके अलावा दिमाग को काम करने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है, इस समय छोटी मोटी एक्सरसाइज करिए, ठीक है, घर में ही रह के कर सकते हैं, और मेडिटेशन करिए, मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें जब आप अप्लाइंग अप्लाई करेंगे ना अपने आने वाले अटेम्प्ट के लिए, तो बिलीव मी ये वाला अटेम्प्ट आपके नाम होगा और आप हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट इस बार इस अटेम्प्ट में क्लियर होंगे। इसके अलावा ग्रूमिंग एजुकेशन अकेडमी आपके साथ था, है और रहेगा, ये आपको पता है, ठीक है जी। कोई भी दिक्कत आती है आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, हम उसकी समस्या का निवारण करेंगे। तो जय श्री श्याम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, all the best, thank you.